Hello my dear students, welcome to lecture number two of group theory. बेटा पहले लेक्चर में आपको क्या क्या बताया गया था, थोड़ा सा एक बार रिकॉल कर लेते हैं। देखिए, एक तो ये बुक्स के बारे में थोड़ा सा बता दिया था मैंने, और कंटेंट ये ये पढ़ना है आप लोगों को, ये सब ला, लास्ट क्लास में हो गया था, लास्ट लेक्चर में हो गया था, ठीक है। अब आगे देखिए ज़रा, बेसिक डेफिनेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे तो क्लोजर, एसोसिएटिव, आइडेंटिटी, इनवर्स, ये चार एक्सियम्स प्रूव करना, देखना अलग अलग सेट्स में कि क्लोजर कैसे आएगा, आइडेंटिटी कैसे आएगा, इनवर्स कैसे आएगा, वो थोड़ा चैलेंजिंग हो जाता है। तो उसमें मैंने दो चार क्वेश्चन आपको कराए थे, तो वो देखिए ज़रा आप लोग। एक तो ये वाला क्वेश्चन आपको याद होगा, A star B is this thing, ठीक है। Then A star B is A B by two, ये भी ठीक है। फिर जी एल एस एल। अब हम इससे आगे बढ़ेंगे। देखिए बेटा, ध्यान से देखिए ऑल ऑफ यू, ये आपके सामने ग्रुप लिखा हुआ है। अब भाई आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि हर तरह की चीज़ हमें करनी है, तो आगे बढ़ने से पहले ये चीज़ देखो, ध्यान से देखना, लॉजिक सुनिएगा, ये अनबीटेबल लॉजिक है, किसी से झगड़ा नहीं करना है, लेकिन है ऐसे ही। देखो बेटा, मान लो हमारे पास बहुत सारे सिंबल्स हैं, ए है, बी है, सी है, डी है, चल रहा है चल रहा है चल रहा है, हाँ जी, सबका क्लोजर लगाते हैं एक एक करके। पहले लिखा हमने ए स्टार बी, देन लिखा हमने A star B star C, then लिखा हमने A star B star C star D. बेटा आप लोग कुछ नोटिस कर रहे हैं? अभी भी नहीं किया। देन लिखा हमने A star B star C star D star E, whatever the thing is. तो ये जैसे जैसे, हाँ जी, जैसे जैसे सिंबल्स बढ़ रहे हैं, देखिए एक तो स्पेस कंज्यूम कर रहा है, टाइम कंज्यूम कर रहा है, और इरिटेटिंग भी है, कितना लिख दोगे। तो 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 मॉडर्न अलजेब्रा में यस, थ्योरी पर पर्पस से भी और अदरवाइज भी, सही सुना आपने, थ्योरी पर्पस से भी और अदरवाइज भी। क्या बोला गया है कि एक काम करते हैं ना भाई, जो प्रूफ प्रूफ्स वगैरह के लिए ऐसे करते हैं, ए स्टार बी को ए स्टार बी ना लिख करके ए बी लिखेंगे। This is just a symbol for proofs, ध्यान रखिएगा। A star B star C को ये ना लिख करके ए बी सी लिख दो, समझ में आ गया। तो अगर अगर अब अब आप ए ए इनवर्स लिख रहे हैं तो बेटा आप ए स्टार ए इनवर्स लिख रहे हैं। अगर आप ए बी लिख रहे हैं तो आप ए स्टार बी लिख रहे हैं अभी कुछ समय तक, अनटिल एंड अनलेस स्पेसिफाइड। और मेरे को भी पता है कोई भी बच्चा गलत फहमी का शिकार सबसे पहले हो सकता है कि सर ये तो प्रोडक्ट हो गया। This is not product, this is not product, this is just a symbol. चलिए, और क्योंकि मैं आपको न्यूमेरिकली समझा चुका हूँ कि स्टार कुछ भी हो सकता है, तो अब कंफ्यूजन का तो कोई चांस नहीं है। अब आगे आ जाओ, पहले कुछ बहुत बेसिक और मीठी चीज़ें करने जा रहे हैं हम लोग। हाँ जी, सही सुना बेटा, ये ऑब्जर्वेशंस बड़ी कमाल की हैं, ये चार ऑब्जर्वेशंस हैं जो आप सबको देखनी पड़ेंगी। देखिए क्या क्या है। If G is a group then पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ये जरा थर्ड वाला देखिए, अभी प्रूफ कराएँगे, मीठे प्रूफ है, बहुत मीठे, छोड़ो नहीं। Identity element is always unique, एक ग्रुप में एक ही आइडेंटिटी हो सकता है, दो नहीं हो सकते। इनवर्स किसी एलिमेंट का हमेशा यूनिक होगा, दो इनवर्स नहीं हो सकते। उसके पहले ये फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है और ये सेकंड प्रॉपर्टी क्या है, जरा ध्यान से देखिए। ये पूरा का पूरा हटाते हैं अभी।
देखो मेरे बेटा, ध्यान से देखिएगा, इसी को आगे बढ़ाओ, उल्टा चल रहे हैं एक तरह से। हाँ जी, बिगनर के लिए थोड़ा समझना मुश्किल हो जाएगा, but that's the way it is. A B whole inverse is B inverse A inverse. This property should be called, या इसको अगर प्रैक्टिकल लाइफ से आपको रिलेट करना है तो बेटा ये शूज एंड सॉक्स प्रॉपर्टी होगी। शूज एंड सॉक्स प्रॉपर्टी, जरा प्रैक्टिकली सोचिए, सोचना शुरू कीजिए कि आपके पास शू है और सॉक्स हैं, तो पहले socks then shoes and then जब उतारते हैं निकालते हैं तो क्या करते हैं, ऑर्डर चेंज, बस ऐसे याद हो जाएगा आपको। A B whole inverse is B inverse A inverse A inverse, A B C whole inverse is C inverse B inverse A inverse. अच्छा जी, याद ही करना है तो बात क्या है। अब छोटा सा प्यारा सा प्रूफ, जैसे कि मैं बहुत देर से बोलते जा रहा हूं आप लोगों को, छोटा सा प्यारा सा प्रूफ देखिए। शो that A B का whole inverse B inverse A inverse होता है। हाँ जी, आप लोगों से बात कर रहे हैं हम। मेरे बेटा, अगर मैंने ग्रुप में, किसी ग्रुप में दो एलिमेंट्स लिए एक्स और वाई, और मैंने आपको ये बोल दिया कि ये आपस में इनवर्स हैं, ये आपस में इनवर्स हैं, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन क्या आना चाहिए, आइडेंटिटी। आइडेंटिटी। भाई saying x is inverse of y या y is inverse of x means x y should be equal to y x and the whole thing should be equal to identity, तभी इनवर्स माने जाएंगे। अब जरा इधर आइए, देखिए बच्चों को बच्चों की तरह पढ़ाया जाता है, आपको इतना एलेबोरेट करके क्यों बता रहे हैं भाई, तभी तो समझोगे तुम कि ऐसे भी चीजों को अप्रोच किया जा सकता है। दैट इज टू शो मेरे बेटा ये किसका इनवर्स है, ए बी का इनवर्स है, ये शो करना है, इनवर्स ऑफ ए बी। जरा देखो तो सही कितने प्यार से हो जाता। अरे मेरे बेटा आप तो समझ ही ना पाए। इसको x मान लीजिए, इसको y मान लीजिए, इसीलिए तो बुक्स में ये सब लिखा हुआ है। अगर x और y आपस में इनवर्स है तो दोनों का कॉम्बिनेशन समझ में आ गया। आइए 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 इस मिठास भरे चैलेंज को मिठास भरे सफर के साथ कंप्लीट करें। सो बेटर यू कंसिडर मेरे बेटा A B along with B inverse A inverse and B inverse A inverse along with A B. आ जाओ बच्चे, बेटा यहाँ एसोसिएटिव लॉ लगाओ, A B B inverse A inverse which is same as A E A inverse, which is same as A A inverse, which is same as identity. समझ में आ गया होगा, यहाँ से यहाँ एसोसिएटिव लॉ लगाए बेटा। हाँ जी, ये आ जाइए मेरे बेटा B inverse A inverse A B which is same as B inverse E B which is same as B inverse B which is same as E. हाँ जी, इन दोनों का कॉम्बिनेशन हर हाल में आइडेंटिटी आ गया, तो ये एक दूसरे के क्या हो गए, inverse. I hope this is clear to all of you. अपना लिख सकते हैं आप, this is called shoes and socks property. Yes, shoes and socks property. तो बेटा ये अभी आप लोगों ने, आपने और हमने ऑफ कोर्स सेकंड वाला प्रूव कर लिया है, A B whole inverse is B A B inverse A inverse. आप चाहें तो इसमें थ्री के लिए भी लिख सकते हैं, फोर के लिए भी लिख सकते हैं और एन, एन, एन सिंबल्स के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं। बस एक चीज़ ध्यान रहे, ये ए बी ए बी नहीं है, ए स्टार बी है, प्लीज़ हाँ ध्यान रखना। अब आइए पहले वाले पे, वो group theory को आगे अप्रोच करने के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल रहेगा। पहले वाले के बारे में, बारे में बात करना चाहूँगा मैं बेटा। A B is equal A C implies B C या फिर B A equal to C implies B C. You people अगर आपने नोटिस कर लिया, जाहिर सी बात है कर ही लिया होगा मेरे बेटा, इधर ए लेफ्ट साइड से कैंसिल हुआ है, it, it will be called, it should be called left cancellation law. इधर ए राइट साइड से कैंसिल हुआ है तो ये राइट कैंसिलेशन लॉ। अब इसका छोटा सा प्यारा सा मीठा सा प्रूफ देख लीजिए, बड़े आराम से हो जाएगा। देखो मेरे बेटा, सपोज किया आपने मेरे बच्चे, suppose A B equal to A C किया। अब आपको if you want to get rid of A, तो भैया ए तो ए इनवर्स की हेल्प से ही जाएगा। सो देयरफॉर हाँ जी, ये कोई क्रैमिंग स्टेप नहीं है, कोई याद करने योग्य बात नहीं है, ये तो कोई भी देख सकता है इसको। दैट इज एसोसिएटिव लॉ लगाएँगे मेरे बेटा। हर एक लाइन का रीजन दिया जा रहा है, जब नोट्स बनाओगे तो अच्छे से लिख लेना, इग्नोर मत कीजिए। जब ऐसा चलना सीखेंगे तभी सब्जेक्ट पे आपका कमांड होगा। क्लियर हो गया? तो बेटा यहाँ आपने लेफ्ट में मल्टीप्लाई किया ए इनवर्स से, यहाँ आप राइट में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा ए इनवर्स से, या यहाँ pre multiplication by A inverse, यहाँ पोस्ट मल्टीप्लिकेशन बाय ए इनवर्स। समझ में आ गया आप लोगों को? तो ये पहले वाला भी प्रूव हो गया। तो दिस इज को मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे बेटा, this is called left cancellation law, this is called right cancellation law. Left cancellation law, right cancellation law. वो लेफ्ट में लेफ्ट वाला कैंसिल, इधर से राइट वाला कैंसिल। अच्छा नेक्स्ट थिंग, ये छोटा सा प्रूफ था। अब बेटा इन सब का यूज़ करते हुए हमारे पास थर्ड और फोर्थ बड़े कमाल की चीज़ आने वाली है, तैयार हो जाओ। पहले मैं इनवर्स वाला करा देता हूँ, फिर आइडेंटिटी वाला करा देंगे आप, देखिएगा बेटा। ओके आओ, In a group G, the identity element is always unique. बहुत सिंपल और बहुत मीठा प्रूफ है। देखिए बेटा, uniqueness of identity element prove करना है आपको, और वो कैसे प्रूव करोगे मेरे बच्चे? ये आपने ग्रुप लिया, यहाँ मान लीजिए आइडेंटिटी दो हैं, E वन आइडेंटिटी है और ई टू आइडेंटिटी है। अगर आपने ई वन और ई टू को बराबर प्रूव कर दिया तभी तो यूनिकनेस प्रूफ होगा। देखो जरा कैसे होगा, सॉल्यूशन या प्रूफ जो भी आप समझ रहे हैं। Let E1 and E2 be both identity elements of G, keeping in mind we want uniqueness, यानी we want equality of E1 and E2. अच्छा जी, अब देखो E1 identity है सेपरेटली E1 के लिए लिखेंगे, E2 identity है सेपरेटली E2 के लिए लिखेंगे। ध्यान से देखिएगा। Therefore, therefore E1A equal to AE1 is A for all A belongs to G, and दूसरा भी लिख देता हूँ, E2A is equal to AE2. In one second. E2A AE2 A for all A belongs to G. हाँ जी, इन्हीं को बारी बारी से बहुत तरीके से लिमिटेड रिसोर्सेज को यूज करना है। कैसे? ऐसे जरा ध्यान दीजिए। हाँ जी मेरे बेटा, ये जो स्टेटमेंट है ये, ये सारे जी के मेंबर्स के लिए ट्रू है। यहाँ ई वन फिक्स है। हाँ जी, एक ही जगह आप बी ले सकते हैं, एक ही जगह आप सी ले सकते हैं। जब मैं कोई भी एलिमेंट ले सकता हूँ तो फिर तो मैं ई टू भी ले सकता हूँ, तो क्यों ना ई टू लिखा जाए। Yes, in particular, in particular ध्यान से देखिएगा, इन पर्टिकुलर ए की जगह ई टू लिख दिया तो बेटा क्या आएगा, ई टू, सॉरी ए की जगह ई टू लिया आपने, so E one E two is equal to E two E one is equal to क्या आएगा मेरे बेटा, ई टू। एंड यहाँ, यहाँ यू नो क्या करना है, ए की जगह ई वन ले लो, ले सकते हैं भाई, क्यों नहीं ले सकते, is equal to E one E two is equal to E one. Please try to notice all of you, आप सबको नोटिस करना चाहिए बेटा। हाँ जी, यहाँ से देखिए, देखिए बच्चों की तरह करते हैं ना, बच्चे ही तो हैं सामने बैठे हुए बच्चे, छोटे छोटे बच्चे। हाँ जी, ये ई वन ई टू है, ई टू के बराबर है, यही ई वन ई टू है, ई वन के बराबर है, बहुत बढ़िया, सब बराबर ही है फिर तो। आओ क्या मिला यहाँ से मेरे बेटा, दोनों को कंबाइन करके मैं क्या कह सकता हूँ, therefore what can I, well From these two E one equal to E two. देखिए कितना सिंपल प्रोसेस है, कितना सिंपल प्रूफ है, और सिंप्लिसिटी के साथ ही प्रूव करते हुए आप लोगों ने काम कर लिया। क्लियर हो गया सबको? तो बेटा यहाँ से आपको पता लगता है किसी भी ग्रुप में दो आइडेंटिटी एलिमेंट्स नहीं हो सकते, आइडेंटिटी एलिमेंट एक और सिर्फ एक ही होगा और पक्का होगा, क्योंकि एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी तो एक्सियम है, वो हो गई होगा। चलिए जी नेक्स्ट थिंग, तो बेटा आप लोगों ने हमारे साथ, हमने आपके साथ, पहला हो गया, दूसरा हो गया, थर्ड वाला भी हो गया। थर्ड वाला क्या है मेरे बेटा? सॉरी, हाँ आइडेंटिटी इज यूनिक ना, ये तो किया है। अब करेंगे बेटा ये और क्लासिकल है, inverse of an element is always unique. Inverse यही कर लेते हैं भाई, बहुत गजब है, प्लीज बैंड मत बजाना कॉन्सेप्ट्स का, ध्यान से देखिए क्या मज़ेदार तरीके से आपका काम हो सकता है और हो रहा है। हाँ जी, मैं छोटा सा डायग्राम बना के बता रहा हूँ बेटा कि लास्ट वाले में हम क्या करने जा रहे हैं। एक ए लेंगे, उसके दो अलग-अलग इनवर्स ले लीजिए, ए इनवर्स या ए डैश इनवर्स, या, या एक इनवर्स ए वन ले लो, दूसरा ए टू ले लो, ये दोनों इसके इनवर्स हैं। अगर आपने ए वन और ए टू को बराबर दिखा दिया तो आपका काम हो जाएगा। ना what is the meaning of saying A one is inverse of A, meaning what is the meaning of saying A two is inverse of A, meaning मतलब इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आइडेंटिटी, इनको कंबाइन करें, करेंगे तो आइडेंटिटी, बस प्रेजेंटेशन ही तो करना है। देखिए बहुत मजेदार, बड़े आराम से ये, ये लास्ट वाला फोर्थ वाला प्रूफ हो रहा है। Let A belongs to G and that both A1 and A2 are its inverses. ठीक है जी, यूनिकनेस के लिए आपको चाहिए ए वन और ए टू बराबर आ जाए। मेरे बेटा अगर मैं बोल रहा हूँ ए वन भाई साहब, हाँ जी ए वन भाई साहब ए का इनवर्स है, अगर ए वन भाई साहब ए का इनवर्स है तो क्या ये नहीं मिलेगा आपको? डेफिनेटली मिलेगा। इसी तरीके से अगर ए टू भाई साहब ए का इनवर्स है तो ये मिलना चाहिए। अच्छा, दोनों का एंड, दोनों का एंड रिजल्ट अगर बराबर है तो सब कुछ बराबर ही हो गया। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि भैया ए ए वन ये वाला इसके बराबर, और उसके बाद आप समझ ही गए कैंसिलेशन लॉ लगेगा एंड आपका काम हो जाएगा। That is A one is equal to A two by cancellation. बहुत तरीके से लिखिएगा बेटा, हाँ जी, कराना तो सब कुछ ही है बेटा, आपको निराश नहीं छोड़ सकते, हमारे सारी क्लासेस में कुछ ना कुछ है आपके लिए। तो फोर्थ वाला भी प्रूव हो गया बेटा, बात बात में ही चौथा भी प्रूव हो गया। ये सब काम की चीज़ें हैं। कैंसिलेशन लॉ का प्रूफ आपके सामने है, A B whole inverse, shoes and socks property, उसके बाद किसी भी ग्रुप में आइडेंटिटी एलिमेंट सिर्फ एक होता है, and lastly inverse of an element is unique, दो इनवर्स नहीं हो सकते। नेक्स्ट, नेक्स्ट, अब अगर आप लोगों को ध्यान है तो जो पिछला लेक्चर किया था उसमें हमने कुछ एग्जाम्पल्स किए थे, वो उसी ऑर्डर में आपके सामने आ रहे हैं। आ जाओ बेटा, ये पहला क्वेश्चन था, ये तो ये, ये नहीं भूलोगे आप। It was the second, G L S L भी था। अब हम आगे चल रहे हैं। देखिए भाई, अब तक आपने जितने भी ग्रुप्स को एग्जामिन किया है, जैसे आर माइनस माइनस वन था और आपका क्यू प्लस था, बेटा वो रियल लाइन पूरा का पूरा माइनस वन को अगर छोड़ भी दो तो इनफाइनाइट है। ऐसे ही क्यू प्लस इनफाइनाइट है। जी एल एस एल में जो भी मैट्रिसेस थे, कितने सारे मैट्रिसेस ऐसे होंगे जिनका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो होगा, इनफाइनाइट। कितने सारे मैट्रिसेस ऐसे होंगे जिनका डिटर्मिनेंट वन होगा, वो भी इनफाइनाइट। दुनिया भर के हैं, दुनिया भर के हैं। अब जो अब ग्रुप्स आपके सामने आ रहे हैं एग्जामिन करने के लिए बेटा, ये सबके सब फाइनाइट है। अब से पहले इनफाइनाइट ग्रुप्स को एग्जामिन किया था, अब फाइनाइट ग्रुप्स के लिए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। आ जाओ मेरे बेटा, देखो problem four, G is equal one minus one I minus I is a group with respect to dot का मतलब मल्टीप्लिकेशन, नंबर्स वाला मल्टीप्लिकेशन, और ये वही कॉम्प्लेक्स नंबर है जो आपने इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है, iota square is minus one वाला, स्क्वायर रूट ऑफ यूनिटी, जैसे भी करते हैं, negative, not square root of unity नहीं बोलना चाहिए। आइए, हाँ जी, G is equal to one minus one iota minus iota. बेटा देखिए क्या करना है इसमें, ध्यान से सुनिएगा, आप मानेंगे हाँ जी ऐसे ही करना चाहिए। फाइनाइट ग्रुप है, चार एलिमेंट्स हैं, क्लोजर क्या कहते हैं, अगर इसमें ए बी है तो ए स्टार बी भी होना चाहिए ना। आस्क योरसेल्फ, अपने आप से पूछिए यार फाइनाइट चार तो है, सोलह कॉम्बिनेशन बन जाएंगे और उससे ज्यादा क्या होगा। तो फाइनाइट ग्रुप है, फाइनाइटली मेनी कॉम्बिनेशन है। तो पहला एग्जाम लिखे कैसे कि सब कुछ कवर हो जाए, तो उसी के लिए एक चार्ट बनाया जा रहा है जिसको क्लोजर चार्ट भी कहते हैं, जिसको Cayley, C A Y L E Y, Cayley's table भी कहते हैं। हाँ जी, उसमें सारा का सारा कॉम्बिनेशन कवर हो जाएगा। सही सुना आपने, उसमें सारा का सारा कॉम्बिनेशन कवर हो जाएगा। देखिएगा जरा ध्यान से कि वो स्टेप वन टू थ्री जैसे भी करिए। देखिए ये this is called closure chart, और ये फाइनाइट ग्रुप में बनता ही बनता है। कैसे बनता है मेरे बेटा? सबसे पहले जो सिंबल्स या जो नंबर जो भी आपको दिए गए हैं उनको हॉरिजॉन्टली वर्टिकली लिख लीजिए। Horizontally vertically, one minus one I minus I, one minus one I minus I, और ऑपरेशन यहाँ लिखो। अगर प्लस का होता तो यहाँ प्लस ही लिखते हैं, अभी राइट नाउ डॉट का लिखेंगे। हाँ जी, अब ये देखिए ज़रा आप, आप सब लोग बेटा ज़रा साथ दीजिएगा। बेटा ये जो कंबाइन होके लिखने जा रहे हैं हम, वो क्लोजर ही तो प्रेजेंट कर रहे हैं, बात बात में बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। हाँ जी, this into this, this into you know क्या क्या कर कह रहा हूँ मैं, one minus one I minus I, ठीक है जी, minus one I minus I, next इससे करेंगे तो minus one one minus I I, इससे करेंगे तो बेटा I minus I iota square minus one होता है एंड ये होता है आपका वन हो गया, ठीक है बेटा। ऐसे ही ये हो गया आपका iota, sorry minus iota iota one minus one, बिल्कुल ठीक लिखा है मैंने। अब ये क्लोजर चार्ट जो बना है बेटा, ये बहुत जगह बहुत तरीके से आपको यूज करना है, सही सुना आपने, बहुत जगह बहुत तरीके से आपको यूज करना है। देखो भाई मेरे बेटा क्लोजर, देखिए क्या लिख रहा हूँ, since all entries of above chart are in G, hence closure follows। ठीक है मेरे बेटा, तो दिख ही रहा हो तो क्लोजर, ये जो मेहनत वहां करनी थी वो यहाँ कर लिया। चलिए नंबर टू एसोसिएटिव लॉ, ज़्यादा अपने पेन की इंक खराब ना करें, क्लियरली वी कैन शो लिख के छोड़ दें। उसके बाद आइडेंटिटी देखेंगे और इनवर्स देखेंगे बेटा आप सभी लोग, ये बहुत क्लासिकल है जी। जो पहला लेक्चर हुआ था उसमें आपको बताया गया था एडिटिव ग्रुप का आइडेंटिटी जीरो होता है और मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप का आइडेंटिटी वन होता है, जनरल में नंबर्स की बात करें अगर हम तो। तो बेटा यहाँ आइडेंटिटी क्या होगा और इनवर्स क्या होगा, ये एक मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है, identity should be one. Let us see सच में वन इसका आइडेंटिटी है भी या नहीं है। बेटा आइडेंटिटी का मतलब ऐसा एलिमेंट जिसको बाकियों से कंबाइन करने के बाद, यहाँ बाकियों से मल्टीप्लाई करने के बाद कोई चेंज हुए बिना वो एलिमेंट्स मिल जाए आपको। क्या वन ऐसा मेंबर है? यस, वन को किसी से भी मल्टीप्लाई कीजिए आपका काम हो जाएगा। तो ये तो मैं लिख भी सकता हूँ, there exist one belongs G such that A dot one is one dot A is A for all A belongs. चलिए ये हो गया। इनवर्स बहुत क्लासिक है भाई, जो क्लासिक है उसको क्लासिकली करेंगे तो अच्छा रहेगा। बेटा इनवर्स में क्या करते हैं यहाँ पर हम, इनवर्स का क्या मतलब होता है, इनवर्स में क्या करते हैं, A B equal to B equal to identity. Wait wait wait, अब बच्चों की तरह बता रहा हूँ, फिर प्रोफेशनल की तरह बात करेंगे। बेटा यहाँ चार सिंबल्स हैं या चार एलिमेंट्स हैं, वन है, माइनस वन है, आयोटा है, माइनस आयोटा है। मान लीजिए मुझे इनवर्स निकालना है, बच्चों की तरह आयोटा का इनवर्स निकालना है, तो ढूंढना तो इसी में से पड़ेगा। अब आयोटा को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि वन आए, आयोटा को या तो वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आयोटा को या तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यही चार एलिमेंट्स हैं, या खुद से कर दो या लास्ट वाले से करके देख लो। यहाँ आप लोग समझ गए कि बेटा ये तो आयोटा आया, ये माइनस आयोटा आया, ये माइनस वन आया और ये वन आया, तो आइडेंटिटी यहाँ है। या तो ऐसे करके करिए या फिर ये जो क्लोजर चार्ट बनाया था उसका यूज़ कीजिए। आप सबको कह रहा हूँ, जो क्लोजर चार्ट बनाया गया है उसका यूज़ कीजिए। कैसे करेंगे मेरे बेटा, देखिए मेरे को निकालना है आयोटा का इनवर्स। जस्ट चेक करो आयोटा के सामने आइडेंटिटी कहाँ आया, आयोटा के रो में या आयोटा के कॉलम में, हाँ वही एक ही बात है, इससे हो जाएगा आपका। आयोटा के रो में आइडेंटिटी ये रहा, तो बेटा ये आइडेंटिटी है तो उसके सामने इनवर्स बैठा हुआ है, ऐसे ही करना है बिल्कुल। माइनस वन के रो में वन कहाँ है, ये रहा, तो उसके सामने ये, ये इनवर्स है। इसी तरीके से माइनस आयोटा के रो में आइडेंटिटी ये रहा, तो उसके सामने उसका इनवर्स बैठा है। बेटा समझ में आ गया आपको क्या करना है, हो गया, done done done. Inverse using closure chart, हाँ जी, we can say that the inverse of 1 is inverse of minus 1 is inverse of iota is inverse of minus iota is। कोई भी बच्चा लिख सकता है देख देख के। बेटा वन का इनवर्स क्या बताया आप लोगों को, वन का तो वन ही है, माइनस वन का माइनस वन है, आयोटा का माइनस आयोटा है और माइनस आयोटा का आयोटा है। लॉजिक समझ में आ गया? ये जो प्रोसेस किया है हमने ये फाइनाइट ग्रुप्स में होगा। अब सुनिए, मेरे को पता है कुछ बच्चे प्रेजेंट कैसे करें ये सोच रहे हैं, प्रेजेंट कैसे करें कि क्लोजर ठीक है, एसोसिएटिव ठीक है, आइडेंटिटी भी ठीक है, इनवर्स भी ओके है, बट बेटा आपने नोटिस किया ये सब कुछ तो यहाँ से फॉलो कर रहे हैं। तो जब आप सॉल्यूशन लिखना शुरू करेंगे आप सब लोग, अगर ढंग से लिखना चाहें चाहें तो, टाइम तो पास हो नहीं रहे हैं यहाँ पे, पूरा प्रॉपरली देना ही है आपको। तो बेटा सॉल्यूशन यहाँ, यहाँ से सॉल्यूशन लिखा जाएगा और आप कहेंगे first consider The following closure chart, ठीक है। उसके बाद ये या तो उसको स्टेप वन, वन कह लो, इसको स्टेप टू कह लो, प्रेजेंट करके step two now the actual proof करके, जैसे भी प्रेजेंट कीजिए, मैंने आपको अच्छे से बता दिया। मैं फिर वही कहूँगा, टाइम नहीं पास करना है, मैं अपने लिए भी कह रहा हूँ, मेरे को भी ढंग से ही कराना है आपको, ठीक है। चलिए गुड, जैसे भी करिए प्रेजेंटेशन आपका फुल प्रूफ होना चाहिए। नेक्स्ट थिंग, हाँ जी, ये दोनों ग्रुप्स बहुत खास हैं बेटा, एक म्यू एन है, दूसरा जेड एन है। मैं आपको म्यू एन करा देता हूँ, एक क्लास में ज़्यादा डोज दे दिया तो फिर आप परेशान हो जाएंगे। म्यू एन देखेंगे सभी बच्चे। इसके साथ ऑपरेशन है मल्टीप्लिकेटिव मॉड्यूलो एन और इसके साथ ऑपरेशन है एडिटिव मॉड्यूलो एन। अच्छा, ये एडिटिव मॉड्यूलो एन और मल्टीप्लिकेटिव मॉड्यूलो एन क्या क्या चीज़ें हैं वो देखिए। इसका क्या मीनिंग है आपको पता है, इसका क्या मीनिंग है आपको पता है, लेकिन अब जो नई चीज़ आ रही है ये क्या चीज़ है ये नहीं पता। ये तो देखने में बड़ा अजीबोगरीब सिंबल है, कुछ बच्चों ने तो कभी पढ़ा ही नहीं होगा, कोई बात नहीं। हाँ जी, this is called additive modulo n, this is multiplicative modulo n. That means जब कभी भी आप मॉड्यूलो पढ़ेंगे तो बेटा या तो वो होगा एडिटिव या वो बनेगा मल्टीप्लिकेटिव। हाँ जी, एडिट, एडिटिव मॉड्यूलो एन ऐसे डिनोट किया जाता है, मल्टीप्लिकेटिव मॉड्यूलो एन ऐसे डिनोट किया जाता है, ठीक है। अब उसका मीनिंग क्या होता है बेटा, ए एडिटिव मॉड्यूलो एन बी में क्या करना है जरा ध्यान से देखो, आपको कुछ नहीं करना, आप बस इस पे ध्यान लगाइए। Yes, it is the remainder when a plus b is divided by n. यहाँ भी वही चीज है, जरा ठहरो, इसको देख के बच्चे खुश हो गए, अरे डिवाइड तो करना है, अरे भाई डिवाइड करना है लेकिन तरीके से। रुकिए रुकिए, ठहरिए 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 ठहरिए, देखिए क्या गलती करते हैं बच्चे, आप भी करेंगे, बताने के बाद भी करेंगे। टेन को आपने फाइव से डिवाइड किया तो क्या आंसर आया बेटा, टू। वो आंसर नहीं लिखना है, आंसर नहीं लिखना है, क्या लिखना है फिर, यही तो सारा गड़बड़ कर दोगे। रिमाइंडर लिखना है। जब आपने दस को पाँच से डिवाइड किया तो कितना रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर आएगा ही नहीं, कोई रिमाइंडर। समझ में आई बात, समझ में आया? रिमाइंडर लिखना है, please get it, get it clear. Remainder you have to write, we have to write the remainder.
और देखिए, मान लीजिए आपको ये दे दिया, हाँ जी, दोनों का क्या मीनिंग है बेटा? एडिटिव मॉड्यूलो में ऐड करिए, एन से डिवाइड कीजिए, जो रिमाइंडर आया वो आपका आंसर है। मल्टीप्लिकेशन में, मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो में मल्टीप्लाई करो, एन से डिवाइड करो, जो रिमाइंडर आया वो आपका आंसर है। हाँ जी, what is two plus five? Seven, seven, seven को थ्री से डिवाइड किया, सर सेवन तो थ्री से डिवाइड होगा नहीं, अरे भाई रिमाइंडर लिखना है यार, सेवन को थ्री से डिवाइड करके रिमाइंडर बताइए, वन। ठीक है, क्लियर हो गया? हाँ हाँ, ऐसे ही टू इंटू फाइव, टेन को थ्री से डिवाइड कीजिए, वो भी वन। और देखिए आगे, कोई बात नहीं, घबराइए नहीं, सब आप ही के लिए है। हाँ जी, ये कितना आएगा, ध्यान से देखिएगा बेटा। Yes, two plus six is eight divided by three, remainder is two. ऐसे यहाँ आ जाओ, two six twelve, twelve divide by three, there is no remainder, zero. I hope this is clear to all of you. तो ऐसे किसी भी सिंबल के साथ कर सकते हैं, लेकिन बिगनर को तो ऐसे ही समझाना पड़ेगा। <clears throat> चलिए ये आ गया। नेक्स्ट, अब आपके सामने दो एग्जाम्पल्स हैं, एक म्यू एन है मेरे बेटा और एक आपका जेड एन है। अब म्यू एन में भी चलना पड़ेगा अंदर और जेड एन में भी आपको चलना पड़ेगा अंदर। What is mu n and what is Z N? पहले तो ऑपरेशन समझाना ही आफत थी, अब ये म्यू एन और बड़ी आफत आने वाली है। कोई बात नहीं, देख लो, फिर भी देख लो, क्योंकि क्वेश्चन तो कराना पड़ेगा। What is mu n? Mu n is collection of those natural numbers such that एक तो x is less than equal to n and x is co-prime to n। ठीक है मेरे बेटा, हाँ जी, इसको क्या बोलेंगे मेरे बच्चे? इसको बोलेंगे आप collection of those positive integers या those natural number, जैसे भी बोलिए आपकी मर्जी, natural numbers which are less than equal to n and co-prime to n। ठीक है मेरे बेटा, अब बच्चा आप कहेगा सर ये लेस देन इक्वल टू तो समझ में आता है, को प्राइम क्या होता है? भाई G C D H C F one है, कोई बात नहीं, देख लो, आप ही के लिए हो रहा है सब कुछ, घबराते काहे हैं? यस, को प्राइम का क्या मीनिंग होता है मेरे बेटा? को प्राइम, A and B are co prime if and only if उनका एच सी एफ वन होना चाहिए। H C F, H C F of A and B is one. Exam दुनिया भर के एग्जाम्पल से बेटा, जैसे टू एंड थ्री का एच सी एफ लेंगे तो वन आएगा, टू और फोर का एच सी एफ लेंगे तो वन नहीं आएगा। हाँ जी, ये ओपन इंटरवल का साइन एच सी एफ के लिए स्टैंड करते हैं मैथमेटिक्स में, सही सुना आपने, अलजेब्रा में ओपन इंटरवल का साइन एच सी एफ के लिए स्टैंड करता है। अच्छा, इसी तरीके से फोर और एट का नहीं आएगा, बट फोर और फाइव का हो जाएगा। ऐसे करके आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। Let me tell you, any two consecutive natural numbers, yes, n, n plus one, one two या फिर टू थ्री या फिर थ्री फोर, समझ गए, n comma n plus one, दुनिया भर के एग्जाम्पल्स हैं। I hope this is very very clear to all of you. Definition समझना अलग चीज़ है। अब बेटा थोड़ा और एक्सप्लोर करिए, आप हमारे साथ आइए, दो, दो तीन छोटी छोटी चीज़ें समझ लीजिए, क्योंकि समझना पड़ेगा भाई, पढ़ाया तो ऐसे ही जाता है, दिल निकाल निकाल। यस स्टूडेंट्स, बेटा ये आपके सामने म्यू एन लिखा हुआ है। आ, ये डेफिनेशन भी मैंने आपको बता दी है, collection of those natural numbers which are less than equal to n and co prime to n. Less than equal to समझ में आता है, को प्राइम का एग्जांपल भी मैंने आपको दिया था। अच्छा, अब ज़रा प्रैक्टिकली कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपसे पूछा गया भाई म्यू एट डिफाइन करो कि क्या आएगा। एन की जगह अगर आप एट लेके चलेंगे तो क्या आएगा मेरे बेटा, ऐसा नेचुरल नंबर जो लेस देन इक्वल टू एट है, तो इस सेट में इन्हीं में से मेंबर्स आ सकते हैं, one two three four five six seven eight, इन्हीं में से आ सकते हैं। अच्छा, आपको इन सबको एट के साथ कंपेयर करना है, तो लेस देन इक्वल टू एट और एट के साथ को प्राइम भी होना चाहिए। तो बेटा इसी में से निकाल लो एट के साथ क्या क्या को प्राइम है, वन है, थ्री है, फाइव है, सेवन है। What about two? Two is not co prime with eight, four भी नहीं है, सिक्स भी नहीं है, एट भी नहीं है, जी सी डी वन होना चाहिए ना। तो बेटा इस सेट में चार मेंबर्स आएंगे, कौन कौन से, वन है, थ्री है, फाइव है, सेवन है। बहुत बढ़िया, एक एग्जाम्पल तो समझ में आ गया आपको। और देखिए दो तीन एग्जाम्पल्स बता देता हूँ, डोंट वरी। मान लीजिए आपसे पूछा गया म्यू टेन के लिए, म्यू टेन, हाँ जी, म्यू टेन में क्या लिखोगे मेरे बेटा, यस इधर ही आ जाओ। एक तो लेस देन इक्वल टू टेन, यानी इसको दस तक ले जाना पड़ेगा। अब इसमें से वो सिलेक्ट कर लीजिए तो टेन के साथ को प्राइम भी है, टेन के साथ को प्राइम भी। आइए देखो बच्चे, वन है co prime with ten, two is not co prime, three is co prime, four is not, five is not, six is not, seven is, eight is not, nine is. समझ में आ गया मेरे बेटा? इस बार क्या क्या आएगा इसमें, वन थ्री सेवन नाइन। अब बच्चा कहेगा सर चार एलिमेंट से आगे के एलिमेंट्स नहीं आ रहे हैं, अभी और बता देते हैं, डेफिनेटली आएंगे।
आप हैं हम हैं तो क्या गम है। आओ सीख के जाओ। देखो मेरे बच्चे, मान लीजिए आपसे पूछ लिया होता ये म्यू नाइन, जरा ध्यान से देखिएगा बेटा आप, अब थोड़ा चैलेंजिंग है। म्यू नाइन में less than equal to nine, तो ये टेन तो हटा ही दीजिए। अब आपको ये देखना है कि नाइन के साथ इनमें से कौन कौन से एलिमेंट्स को प्राइम है। राइट और रॉन्ग मार्क करने के लिए तैयार हो जाएं आप सब लोग। नाइन के साथ वन को प्राइम है, टू को प्राइम है, three is not coprime, four is coprime, five is coprime, six is not, seven is coprime with nine, eight is coprime, nine is not. समझ में आ गया आप लोगों को? जहां जहां टिक लगाया गया है वो सब आ जाएंगे यहाँ, और ये आपको अच्छा भी लग रहा होगा बेटा। आ जाओ, मैं थोड़ा क्लासिकली प्रेजेंट करने में रहता हूँ चीज़ों को। One two four five seven eight, this should be clear, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा आप लोग। अच्छा जी, अब एक और चीज़, एक और चीज़ बता देता हूँ मेरे बेटा। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई म्यू फाइव बता दीजिए, अब अलग से कुछ नहीं करना है, सिर्फ सुनना है, क्योंकि ये आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। देखो भाई, what is special in five, what is special in seven, what is special in eleven, all are prime numbers. Prime का मतलब दो फैक्टर्स लेगा, एक तो वन और दूसरा खुद, है ना, दो ही फैक्टर्स होंगे। तो बेटा फाइव से पीछे वाले, यानी फाइव के पहले वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव तो उन सबके साथ को प्राइम होगा, इसीलिए तो वो प्राइम है। सही सही सुना। म्यू फाइव में आएगा one two three four, mu eleven में आएगा one two ten, mu seven में आएगा one two three four five six. Clear हो गया। तो in general mu P, mu P, mu prime वाला वो होगा one two three up to P minus one, सारे एलिमेंट्स आएंगे। बिल्कुल सही सुना आपने। तो इस अच्छे से डिस्कशन के बाद जरा एक क्वेश्चन हो जाए। अब सुनिएगा मेरे बेटा, जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा। वो क्वेश्चन करने के लिए आपके पास म्यू एन, एन तो कुछ भी हो सकता है, अभी तीन चार एग्जाम्पल्स तो आपके सामने ही हो गए। तो जनरल प्रूफ देने की बजाय मैं एक पर्टिकुलर सेट लेके आपको मीठा सा प्रूफ दे देता हूँ, आपकी लाइफ में मिठास भी आएगी उससे। हाँ जी, तो मैं म्यू फाइव के लिए करा रहा हूँ बेटा आपको अलग से म्यू फाइव। देखिए, तो मैंने पर्टिकुलर एग्जाम्पल लिया मेरे बेटा म्यू फाइव का। यस, सबसे पहले बताइए म्यू फाइव क्या होता है। म्यू फाइव तो वन टू थ्री फोर, तो ये तो फाइनाइट सेट है। फाइनाइट सेट है तो क्लोजर चार्ट बनेगा। कैसे बनेगा? वैसे ही बनेगा जैसे आपने one minus one I minus I वाले में बनाया था। तो ये बहुत मिठास भरे क्वेश्चंस हैं, ये आपको संतुष्टि प्रदान करेंगे, सेटिस्फेक्शन देंगे ये क्वेश्चन। हाँ जी, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली एलिमेंट्स को लिखा जा रहा है।
और जैसे कि समझाया गया था आप लोगों को बेटा यहाँ ऑपरेशन लिखा जाएगा, तो ऑपरेशन है मल्टीप्लिकेटिव मॉड्यूलो फाइव, ठीक है जी। अब पिछले क्वेश्चन में तो आपने बड़े आराम से एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करके कंबाइन कर दिया था, लेकिन यहाँ उतनी आराम से काम नहीं होगा। देखते जाइएगा मैं क्या बता रहा हूँ आप लोगों को, please listen to me carefully everyone. One के साथ मल्टीप्लाई करके लिख देते सब कुछ, one two three four, then two के साथ two four six eight, then three six nine twelve, then four eight twelve sixteen. पहली नजर में बिल्कुल ठीक है, लेकिन, लेकिन जैसे कि आपको अभी बताया गया था बेटा, म्यू फाइव में तो है आपका one comma two comma three comma four, ठीक है। अब ये बड़े-बड़े नंबर्स तो दिख नहीं रहे आपको, वो दिखेंगे कहाँ से, आपने पूरी तरह काम नहीं किया। मतलब अरे भाई ऑपरेशन देखिए, multiplicative modulo five, yes that means, that means ये जो सोलह है इसको आपको फाइव से डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर आएगा वो लिखना था। हाँ जी, सिक्सटीन को फाइव से डिवाइड कीजिए, रिमाइंडर बताइए वन। ऐसे ही ट्वेल्व को फाइव से डिवाइड कीजिए, रिमाइंडर बताइए टू। ऐसे ही एट को फाइव से डिवाइड कीजिए, रिमाइंडर बताइए थ्री। तो ये सारा मतलब चेंज हो जाएगा। जो जो नंबर्स पाँच के आगे जा रहे हैं, बल्कि चार के आगे जो जा रहे हैं, सब रिड्यूस हो जाएँगे मॉड्यूलो फाइव से। आइए पहले इसको करते हैं, तो ये बहुत क्लासिकल हो जाता है बेटा, तो साथ रहिए। हाँ जी, बहुत ध्यान से देखिएगा। पहले वाले में मॉड्यूलो फाइव से रिड्यूस नहीं कर सकते। अब two into two is four, good. Two into three is six को फाइव से डिवाइड करके रिमाइंडर लिखा one. Two into four eight, I hope this is clear. Three into one is three, three into two is six को फाइव से किया वन, थ्री थ्री नाइन को फाइव से किया फोर, थ्री फोर ट्वेल्व को फाइव से किया, remainder is two. Four into one is four, four two eight को फाइव से किया थ्री, फोर थ्री ट्वेल्व को फाइव से किया टू, फोर फोर सिक्सटीन को फाइव से किया वन। एंड बाकी आपको सबको पता है अब कैसे क्वेश्चन को आगे प्रोसीड करना है, कैसे आपको क्वेश्चन को प्रेजेंट करना है, यू नो वो स्टेप वन हो गया क्लोजर चार्ट का और ये स्टेप टू हो रहा है। सबसे पहले क्लोजर में क्या लिखोगे मेरे बेटा, देख लेना जैसे पहले लिखा था। उसके बाद एसोसिएटिव में क्या लिखेंगे मेरे बेटा, उसके बाद आइडेंटिटी में क्या लिखेंगे मेरे बच्चे, एंड लास्टली इनवर्स में क्या लिखेंगे आप लोग। अब ज़रा ध्यान से सुनिए, ज़रा टाइम नहीं लेंगे। क्लोजर में लिखेंगे since every entry of above chart is in G, जो भी आपका जी है, सो देयरफॉर क्लोजर फॉलोज, जैसे पहले किया था। ठीक है जी, एसोसिएटिव भी वैसे ही हो जाएगा। आइडेंटिटी मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है, ये ऑर्डिनरी मल्टीप्लिकेशन नहीं है, स्टिल मल्टीप्लिकेटिव ग्रुप है। आइडेंटिटी के लिए वन की तरफ ही देखेंगे आप लोग, क्या इसके पास वन है? बिल्कुल। तो इसका आइडेंटिटी देखिए मैं कैसे लिख रहा हूँ। There exist one belongs to mu five such that a, uh, let me write properly बेटा, मैं थोड़ा, um, वेल यहाँ बिकॉज इनवर्स लिखेंगे तो और आगे लिख देते हैं, कोई बात।
ठीक है बेटा, ये तो हो गया। चलो उसके बाद अब आइडेंटिटी के बाद इनवर्स पे आइए। जैसे थोड़ी देर पहले आपको समझाया गया था, थोड़ी देर पहले ही बताया था, वैसे ही प्रेजेंट कीजिएगा। मान लीजिए मुझे फोर का इनवर्स देखना है बेटा, आइडेंटिटी वन है, याद रहे आइडेंटिटी वन है, तो अगर फोर का इनवर्स देखना है तो फोर की रो में आइडेंटिटी ढूंढिए कहाँ है, फोर की रो में आइडेंटिटी ये रहा, तो बेटा इसके सामने इनवर्स बैठा हुआ है, समझ गए। थ्री की रो में वन, सामने थ्री का इनवर्स बैठा है, टू की रो में वन, सामने टू का इनवर्स बैठा है, and you know, you know how to present, how to write, you know very well. Using the closure chart, we can say that हाँ जी इनवर्स ऑफ वन है ना, यू नो कैसे कैसे लिखना है, लेट मी राइट प्रॉपर्ली। आ जाओ बेटा, inverse of one, inverse of two, inverse of three and lastly inverse of four. हाँ जी, चार्ट देख देख के बता भी सकते हैं, अपने दिल की बात छुपाने का तो अब कोई सेंस नहीं है। वन का इनवर्स वन है मेरे बच्चे, टू का इनवर्स थ्री है, थ्री का टू है, फोर का फोर खुद है। क्लियर हो गया आप लोगों को? चलिए चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया क्लास रही आपकी, बहुत साथ दिया आप लोगों ने। इसके बाद थोड़ा सा तो मैं बता देता हूँ आप लोगों को बेटा, यहाँ आएँगे और आप सभी लोग लिखेंगे step one, consider the closure chart, and उसके बाद इस यहाँ आएँगे और लिखेंगे स्टेप टू, एक्चुअल प्रूफ या एक्चुअल एग्जाम्स। ठीक है, जैसे भी कीजिए, मैंने आपको सब समझा दिया। अच्छा जी, यस, आई होप ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया रही बेटा, बहुत साउंड नॉलेज हो जाएगी। मैं भी बहुत बरसों से पढ़ा रहा हूँ, ये सब चीज़ें पढ़ाता रहता हूँ मैं, ये भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी। तो इस अपॉर्चुनिटी को जाने मत दीजिए। Thank you very much, thank you.